बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? I hope कि आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। मेरी दुआ है आप लोग जहाँ भी रहें खुश रहें, आमीन सुम्मा आमीन। तो फ्रेंड, delhi ka tarka में आज बनने जा रहा है Chicken का सादा सालन शोरबे वाला। तो फिर चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। Chicken Shorba बनाने के लिए हमने Chicken ली है डेढ़ पाव हड्डी वाली। सूप और Chicken का सालन बनाने के लिए हमेशा हड्डी वाला गोश्त लिया करें। dahi ली है एक प्याली, तकरीबन एक पाव dahi है। तीन गड्डियाँ piyaz की ली हैं। ये दो इंच का टुकड़ा adrak का लिया है और एक गड्डी lehsan के जवे लिए हैं। इन सभी मसालों को हम पीस के ग्राइंड करके डालेंगे। एक कप oil ले लेंगे। टू टीस्पून पिसे हुए धनिए का लिया है। वन टीस्पून namak का लिया है। हाफ़ टी स्पून haldi का लिया है। Kali mirch एक एक वन टीस्पून से थोड़ी ज़्यादा है क्योंकि काली मिर्चें थोड़ी सी ज़्यादा डलती हैं। तीन लौंगे लिए हैं। इन सभी मसालों को हम ग्राइंड कर लेंगे। ग्राइंडर के जग में हम सारे मसाले एक साथ ऐड कर देंगे। lehsan के जवे ऐसे ही डाल देंगे और piyaz के, piyaz को थोड़ा सा बारीक बारीक करके डालेंगे। थोड़े छोटे टुकड़े इसके करके डालेंगे ताकि बहुत अच्छी तरह से ब्लेंड हो जाए। adrak की भी थोड़े छोटे टुकड़े कर लेंगे। बाकी मसाले भी एक साथ ऐड ऐड कर देंगे। अगर आप मेरे channel पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे channel को subscribe कर दिएगा। थोड़ा सा पानी डाल के इसको ग्राइंड करके लाते हैं। सारा मसाला हमने ग्राइंड कर लिया है। अब हम पतीली में oil डालेंगे और साथ ही हम इसमें Chicken भी ऐड कर देंगे। Chicken को oil में थोड़ा सा फ्राई करेंगे। थोड़ा सा फ्राई करने के बाद फिर हम इसमें मसाला ऐड करेंगे। फ्राई हो गई है और मसाला हमने इसमें डाल दिया है जो हमने ग्राइंड किया था। बहुत अच्छे से जग को साफ़ कर लेंगे और बहुत अच्छे से इसको पकाएंगे। थोड़ा सा पकाने के बाद हम इसमें dahi ऐड करेंगे। dahi को एकदम से नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके dahi को डालना है। थोड़ा सा dahi ऐड करेंगे, फिर थोड़ा सा इसको पकाएंगे। अब फिर थोड़ा सा dahi ऐड कर देंगे इसमें। अब फिर थोड़ा सा इसको पकाएंगे।
अब इसको कवर करके और थोड़ा सा पकाएंगे क्योंकि छींटे बहुत ज़्यादा उड़ रही हैं इसकी। अब हम पानी डाल के Chicken गलाने के लिए रख देंगे। अब हम इसको दम पे रख देंगे ताकि Chicken भी हमारी बहुत अच्छे से गल जाए। ये देखिए हमने इतना shorba इसका रखा है और बस इतना ही shorba हमें डालना है। अब हम इसको कवर करके रख देंगे। Chicken शोरबे को पकते हुए तकरीबन आधा घंटा हो चुका है और हमारी Chicken भी माशाल्लाह से बहुत अच्छी सी गल गई है और सालन भी एकदम रेडी हो गया है। इसकी लुक देखिए कितनी प्यारी आई है माशाल्लाह से। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ रेसिपी देखने के बाद चैनल को subscribe करके जाइएगा। आज की रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।